सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पे। दोस्तों मेरी आवाज आ रही है तो आप लोग यहाँ बिल्कुल यहाँ पे कमेंट करें। तो दोस्तों जो है अगर मेरी आवाज आ रही है, हाँ बिल्कुल आ रही है, चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो सबसे पहले तो मैं अपने स्केड्यूल को बता दूं कि सुबह साढ़े पांच बजे अपनी क्लास होती है लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे, सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा। एक बार आप करंट अफेयर की क्लास करके देखिए, ना हो तो जीए बाई पीयूष सर पे पीडीएफ देखिए कि भाई कितनी न्यूज कवर होती है एक दिन में, और एक दिन का रिवीजन भी साथ साथ चलता है। तो बहुत ही जबरदस्त क्लास होती है दोस्तों, सिलेक्शन लेना है तो ये क्लास देखनी होगी। तीन बजे दोस्तों अनअकैडमी लर्नर ऐप पर फ्री क्लास होती है दोस्तों, जिसमें कि हम लोग मई का जो है monthly current affairs करते हैं, ठीक है, बैंकिंग अवेयरनेस क्लास के साथ। पांच बजे दोस्तों wifistudy 2.0 पे क्लास होती है। सात बजे जो है अनअकैडमी प्लस पे जो है अपनी प्लस बैच शुरू होने वाला है दोस्तों, जिसमें PSR10 code use करने पे आपको डिस्काउंट मिलेगा। बाकी ये तीन क्लास तो आपकी जो है डेली हो रही है, इसको याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आप देखें तो बहुत सारे बैचेस हैं PSR10 code use करने के बाद जिस पे डिस्काउंट मिल जाता है आपको। आपको अलग-अलग सारे बैचेस लेने के लिए अलग-अलग खर्च करने की जरूरत नहीं है। आप केवल Subscription लेंगे प्लस या आइकोनिक और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा। जितने भी कोर्सेज हैं चल रहे हैं या पीछे बीत चुके हैं या जो आएंगे, जितने भी टीचर थे हैं या जो आएंगे उनके सारे कोर्सेज, सारे एग्जाम्स जो आएंगे उसकी टेस्ट सीरीज, उसका study material, personal guidance, expert guideline, study planner, सब कुछ दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है। तैयारी आपकी सही मायने में असली गाइडेंस यहाँ से मिलना शुरू हो जाता है। दोस्तों आस्क डाउट में आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। रेज हैंड में दोस्तों आप अपने टीचर से बात कर सकते हैं। दोस्तों प्लस Subscription लेने पे तीन सौ पचहत्तर रुपए पर मंथ की कॉस्टिंग आती है, यानी आठ हजार नौ सौ निन्यानवे की। PSR10 code use करने पे जो बेस्ट डिस्काउंट होगा वो आपको मिलता है। आइकोनिक पे चार सौ सत्रह रुपए पर मंथ की कॉस्टिंग आती है, PSR10 code use करने पे आपको डिस्काउंट मिलता है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। पीयूष सिंह नाम से आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं अनअकैडमी लर्नर ऐप पे, उसका आपको यहाँ पे आ, लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, एरो दबाइएगा तो उसके बाद वो आएगा, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अगर हम लोग बात करें तो जैसे आप फॉलो करेंगे मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन आपको रोज आने लगेगी, सारे कोर्सेज का भी एक्सेस आपको मिल जाता है। ओके दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज के शो को।
सा, सारी कंटेंट और लिंक लेक्चर हो, शुरू होने के पहले जीए बाई पीयूष सर पे मिल जाती है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे, ठीक है। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में सीसीएस ने कितने light combat helicopter limited series उत्पादन की खरीद को मंजूरी दी है? दोस्तों लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर जो है कितने खरीद रही है भारत सरकार? क्योंकि ये जो है आपके हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा बनाया गया स्वदेशी है दोस्तों, इंडिजीनियस है, ठीक है, इसको बनाया गया है। पंद्रह जो है खरीद रही है दोस्तों भारत सरकार लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर, जिसको कि ध्रुव हेलीकॉप्टर भी कहा जा रहा है, है ना, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे जो है सीसीएस का मतलब है कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी। तो भैया कितने लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर खरीद रही है भारत सरकार? तीन हजार आठ सौ सत्तासी करोड़ रुपए में। तो दोस्तों ये जो है पंद्रह खरीद रही है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। दोस्तों संस्कृति मंत्रालय द्वारा आम जनता के लिए किसी भी स्थान से बारह ज्योतिर्लिंग और चार धाम के डिजिटल दर्शन को सक्षम करने के लिए शुरू किए गए वेब पोर्टल का नाम क्या है? तो दोस्तों वेब पोर्टल का नाम है आपका टेम्पल 360। दोस्तों भारत में सरकार के जितने ऐप होते हैं, जैसे आरोग्य सेतु ऐप है, वेब है या पोर्टल है, तो दोस्तों इसको जो डेवलप करता है ना वो मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। उस संस्था का नाम है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, जो 1976 में आई थी और अभी दिल्ली हेडक्वार्टर है, और नीता वर्मा जिसकी हेड थी, अभी शायद उसके हेड राजेश गेरा बन गए हैं, ठीक है, क्लियर है? बिल्कुल भैया, छह मंथ तो पढ़ना ही पड़ेगा, सिक्स मंथ तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो दोस्तों टेम्पल 360 नाम से जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं मीनाक्षी लेखी जी ने जब नव संवत्सर शुरू हो रहा था, यानी कि जब नव नवरात्र शुरू हो रहा था, तो दोस्तों उस समय जब चैत्र शुरू हो रहा था उस समय ये देखिए आप सोमनाथ मंदिर का लाइव दर्शन भी यहाँ पे देखा जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों 2 अप्रैल को 2022 को जो है इंदिरा गांधी नेशनल कला केंद्र में I N G N A C A amphitheatre में ये टेम्पल 360 का उद्घाटन किया गया है। बारह ज्योतिर्लिंग है दोस्तों, हमारे चार धाम हैं, जिसमें से एक चीज है जो दोनों जगह मिल जाएगा, केदारनाथ धाम, वो बारह ज्योतिर्लिंगों में भी आता है और चार धाम में भी आता है। तो दोस्तों नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा की तीन दिवसीय भारत यात्रा के दौरान हाल ही में नेपाल में भारतीय रुपए कार्ड लॉन्च किया गया। नेपाल एकमात्र कौन से नंबर का देश है जहां भारत का रुपए कार्ड लॉन्च हुआ है दोस्तों?
दोस्तों नेपाल के शेर बहादुर देउबा भारत आए थे। जयनगर बिहार से जो है कुर्था तक जो है एक रेलवे लाइन की भी शुरुआत हुई। ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस के 105वें मेंबर भी बने। यहाँ आने के बाद इन्होंने बहुत सारे आपस में जो है एमओयू भी साइन किए। तो दोस्तों यहाँ पे जो है रुपे कार्ड जो है वो भारत का स्वदेशी पेमेंट गेटवे है, जैसे कि अमेरिका का है वीजा कार्ड और मास्टर कार्ड। और रुपे कार्ड आज धीरे धीरे हम लोग इसको आगे बढ़ा रहे हैं। अभी तो इंडिया में ही इतना हो गया है कि एनपीसीआई नामक संस्था इसे डेवलप करती है और ये जो है दोस्तों आज बहुत बड़ा जो है एक क्रांति ला चुका है ये ऑर्गेनाइजेशन। चाहे यूपीआई हो, आईएमपीएस हो, चेक ट्रंकेशन सिस्टम हो, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम हो या टोल कलेक्शन फास्टैग सेवा, सब एनपीसीआई की ही देन है दोस्तों। आज यूपीआई में दुनिया में हमारा बोलबाला चल रहा है। नौ लाख तिरासी हजार करोड़ का टर्न जो है ट्रांजैक्शन हुआ है। पाँच सौ अट्ठावन बिलियन के दो मिलियन के दोस्तों करीब का आ, वो हो गया है, क्या कहते हैं, वैल्यू में, मतलब इतने नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस हुए। तो ये अपने आप में ही बहुत बड़ी जो है क्रांति लेके आ गया है डिजिटल पेमेंट का। अब तो बहुत सारी चीजें आ गई। तो खैर रुपे कार्ड भारत का पहला स्वदेशी कार्ड है दोस्तों, जो अभी तक चार देशों में जो है लागू हो चुका है। तो ये नेपाल जो है चौथा देश है जहां पे रुपे कार्ड को मान्यता मिल गई है। रुपे कार्ड को दोस्तों मान्यता मिल गई है। तो दोस्तों सबसे पहले भूटान में हुआ था, फिर सिंगापुर में, फिर यूनाइटेड अरब अमीरात में, और अब जो है चौथा देश दोस्तों यहाँ पे नेपाल बन गया। ठीक है, तो हम लोग हर चीज तो भूटान को सबसे पहले देते हैं, चाहे कोरोना का वैक्सीन हो, चाहे आपका रुपे कार्ड हो या यूपीआई हो। यूपीआई भी दोस्तों इन चारों देशों में हो चुका है, याद रखिएगा। रुपे तो आपने याद कर ही लिया है, यूपीआई को भी याद रखिएगा कि इन चारों देशों में शुरू हो गया है। ठीक है, रुपे कार्ड भी के लिए भी ये चार देश हैं और यूपीआई के लिए भी ये चार देश हैं दोस्तों, दोनों याद रखिएगा, क्वेश्चन कोई भी हो, सिंगापुर, यूएई, भूटान और नेपाल। दोस्तों लोकसभा में जारी आंकड़ों के अनुसार फसल वर्ष 2021-22 में सब्जियों का शीर्ष उत्पादक राज्य कौन सा बन गया और आंध्र प्रदेश फल उत्पादन में शीर्ष स्थान पर बना हुआ है। दोस्तों फ्रूट प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश है, फॉरेस्ट ग्रोथ रेट में नंबर वन है आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश आपके फिश फिश प्रोडक्शन यानी फिश प्रोडक्शन यानी कि मछली उत्पादन में भी नंबर वन है। उत्तर प्रदेश दोस्तों वेजिटेबल प्रोडक्शन में नंबर वन बन गया है। शुगर प्रोडक्शन में अभी जो है यूपी को पीछे करके महाराष्ट्र नंबर वन बन गया है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। ये उत्तर प्रदेश है दोस्तों, ये जो है सब्जियों के उत्पादन में पश्चिम बंगाल को दूसरे स्थान पर गिराकर अपना स्थान वापस ले लिया।
दूसरे नंबर पे कौन है? पश्चिम बंगाल है। दोस्तों कैबिनेट की मंजूरी के संबंध में कौन कौन से पॉइंट सही हैं? कैबिनेट ने दोस्तों 808 मिलियन यूएस डॉलर जो है अप्रूव किए हैं। 808 मिलियन यूएस डॉलर अप्रूव किए हैं। वर्ल्ड बैंक की एक नई स्कीम आई है रैंप स्कीम, और रैंप स्कीम किसके लिए आती है? एमएसएमई के लिए। तो दोस्तों एमएसएमई के लिए रैंप स्कीम है। वाटर शेड मैनेजमेंट के लिए दोस्तों आपका रिवॉर्ड स्कीम है वर्ल्ड बैंक का। टीचिंग को स्ट्रेंथन करने के लिए राज्यों में स्टार्स स्कीम है। तो दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है, समझ गए। चलिए तो दोस्तों यहां पे देखा जाए तो 15 लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर भी जो है कि इसी कैबिनेट में पास हुए हैं, तीन हजार आठ सौ सतासी करोड़ का। उसके बाद दोस्तों जो है सीसीईए ने जो है 10 पावर प्रोजेक्ट का जो है टाइम एक्सटेंड किया है, ठीक है, मेगर, मेगा पावर पॉलिसी 2009 के तहत। तो दोस्तों ये तीनों पॉइंट जो है सही है, तीनों पॉइंट सही है। रैंप का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा दोस्तों, raising and accelerating MSME performance. RAMP का full form raising and accelerating MSME performance. 808 million US dollar दोस्तों वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक के हेड है डेविड मालपास, और दोस्तों 189 कंट्रीज इसकी मेंबर हैं। ब्रिटेन वुड समिट से ये 1944 में आया था, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। अंशुला कांत इसकी सीएफओ और एमडी हैं। सीएफओ और एमडी हैं अंशुला कांत, और रणजीत सिंह दिसाले हैं वर्ल्ड बैंक के एजुकेशन एडवाइजर। ओके, क्लियर है। चल अभी श्रेष्ठा जी एक प्रोजेक्ट के लिए भी गुजरात को लोन मिला है, श्रेष्ठा जी। दोस्तों हाल ही में किस बैंक ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए शॉपर स्टॉप के साथ टाई अप किया है? शॉपर स्टॉप के साथ टाई अप दोस्तों किसने किया है? एचडीएफसी बैंक ने किया है। को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड आज ही सुबह मैंने पढ़ाया था, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने किसके साथ मिलकर को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया? फटाफट बताओ। चेन्नई सुपर किंग ने किसके साथ मिलकर किया है? एसबीआई ने किसके साथ को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? पीएनबी ने किसके साथ किया है को branded credit card launch? Axis bank ने किसके साथ किया है? ये सारी चीजें आज ही मैंने सुबह आपको पढ़ाई थी, तो फटाफट से उसको आप लोग बता दो। तो दोस्तों ये एचडीएफसी बैंक है, इसने शॉपर स्टॉप के साथ को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, ठीक है। एचडीएफसी बैंक के सीएमडी हैं शशिधर जगदीशन, 1994 में आई थी, मुंबई हेडक्वार्टर है, वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड इसकी टैगलाइन है। ओके, और दोस्तों एचडीएफसी जो 1977 में आई थी वो इसकी मदर कंपनी है, वो इसमें मर्ज होने वाली है एचडीएफसी बैंक में। ओके, दोस्तों उस कंपनी का नाम बताइए जिसने हाल ही में उद्योग का पहला end to end online auto finance platform e pay को लॉन्च किया है। Name the company that recently launched industry first end to end online auto finance platform e pay. तो ई पे किसके ने लॉन्च किया है दोस्तों? एमजी मोटर इंडिया ने। एमजी मोटर इंडिया ने ई पे को लॉन्च किया है, ठीक है। दोस्तों किस राज्य के श्री वीरभद्र स्वामी मंदिर और लेपाक्षी स्थित मोनोलिथिक बुल नंदी को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की अस्थायी सूची में रखा गया? दोस्तों आपको इसका नंबर भी बताना है, कितने हमारे यहाँ पे अस्थायी सूची है, कितनी हमारी यहाँ पे टेंटेटिव लिस्ट है, टेंटेटिव लिस्ट में कितने साइट्स है दोस्तों ये बताना है। तब तक मैं आप लोग का पढ़ लेता हूँ। बीपीसीएल एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है, चेन्नई सुपर किंग का आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है, पतंजलि का पीएनबी के साथ क्रेडिट कार्ड है, एक्सिस बैंक का इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के साथ क्रेडिट कार्ड है, स्पाइस जेट के साथ एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है। अच्छा वेरी गुड। कुछ लोग उसी में सब मिक्स कर दिए कि आदमी जो है समझ ही ना पाए कौन किसका किसके साथ है, है ना। हिंदुस्तान पेट्रोलियम का एसबीआई के साथ है, हम्म, बीपीसीएल का बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ नहीं, हिंदुस्तान पेट्रोलियम का एसबीआई के साथ नहीं। कुछ लोग तो एक दूसरे का कॉपी भी फर्जी मार रहे हैं, झूठ मूठ का एक, एक कॉपी भी मार रहे हैं कि एक दूसरे का कॉपी भी मारा जा रहा है यहाँ पे। इसका मतलब सबका एच पी सी एल के साथ एस बी आई बताना ही बता रहा है कि सब खाली कॉपी पेस्ट चल रहा है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम का जो है वो आपका बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ है। तो दोस्तों मैंने पूछा था कि कितने ये टेंटेटिव लिस्ट है, इसकी काउंटिंग अभी तक किसी ने नहीं बताई है। तो दोस्तों 49 टेंटेटिव लिस्ट है, 49, 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, 14 इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है, और ये जो है दोस्तों टेंटेटिव लिस्ट में ये ऐड हुआ है अस्थायी सूची में। तो टेंटेटिव लिस्ट में दोस्तों तीन नए ऐड हुए हैं, तीन न्यू एडिशन हुआ है, तीन नए एडिशन हुए हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये किस राज्य का वीरभद्र स्वामी मंदिर है? ले, ले, लेपाक्षी स्थित मोनोलिथिक बुल नंदी भी है जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज की जो है अस्थायी सूची में रखा गया। तो ये आंध्र प्रदेश आंसर होगा। इसका आंसर क्या होगा भैया? आंध्र प्रदेश आंसर होगा, ठीक है। क्या होगा आंसर? आंध्र प्रदेश आंसर होगा।
ठीक है, तो दोस्तों जो है आइए देखते हैं पहले उस न्यूज को जो आपके एग्जैक्ट काउंटिंग को बताएगा। 49 माई जीओवी इंडिया ने दोस्तों ये ट्वीट किया था जिसमें तीन साइट्स ऐड हुए, जिसको उन्होंने बताया बड़े ही गर्व से कि हमारी टेंटेटिव लिस्ट 49 हो गई है। अब आप सोचोगे कि सर जब 42 थे तो 6 48 हुए, तो 48 में से सर जो है आ, तीन ऐड हुए, तो सर 48 में से तीन ऐड हुए तो आपका ये इक्यावन हो जाना चाहिए सर, तो 49 क्यों हुए? भाई इसी टेंटेटिव लिस्ट में से तो मेन लिस्ट में आते हैं, इसी टेंटेटिव लिस्ट में दो मेन लिस्ट में भी तो आ गए, अड़तीस से चालीस उधर नहीं हो गया क्या? अरे ढोलावीरा और रामप्पा मंदिर, कैसी बात करते हो तुम लोग। तो दोस्तों ये अस्थायी सूची में जो है तीन नाम ऐड हो गए। तो ये नंदी जो है एक ग्रेनाइट पत्थर से बनाई गई नंदी, इतना उकेरा गया दोस्तों आंध्र प्रदेश में। देखो अपना देश दोस्तों, ये अतुल्य भारत, भारत के टूरिज्म मिनिस्ट्री का चलाया हुआ जो है दोस्तों एक अभियान है, जैसे कि केजरीवाल चलाते देखो मेरी दिल्ली, देखो मेरी दिल्ली, ठीक है, वैसे देखो अपना देश, ये कि पहले थाईलैंड मत घूम के आओ, पहले अपना देश तो घूम लो। तो दोस्तों magnificent sculpture of Andhra Pradesh also known as the Lepakshi temple, it is dedicated to Lord Veerabhadra, Shivaji को, शंकर को, भगवान शंकर को समर्पित। देख सकते हैं यहाँ पे कितने सुंदर जो है यहाँ पे आपके सांप देवता हैं और उनके यहाँ पे जो है फन पे जो है शिवलिंग विराजमान है, शिवलिंग विराजमान है। ठीक है, बात समझ में आ गई दोस्तों। उसके बाद ये रॉक आर्ट महाराष्ट्र और गोवा में कोंकण जो रेंज है उधर ये पाया जाता है। जी geoglyphs are a unique open air ensemble of prehistoric human expression of rock art. दोस्तों ये ऐसा रॉक आर्ट है जो ड्रोन से ही देखा जा सकता है। वो जो कलाकृति बनी है दोस्तों उसको जो है आप ऐसे नीचे खड़े होकर देख भी नहीं सकते। वो, वो कलाकृति ऐसी नायरा लाइंस हैं दोस्तों जो है पेरू लीमा में, वहां पे बड़े-बड़े पहाड़ों पे बनी हुई हैं। खैर बात करते हैं लेपाक्षी मंदिर की, तो जो है ये सोलहवीं शताब्दी में लेपाक्षी मंदिर का निर्माण दो भाइयों ने कराया था, वीराना और विरूपन्ना ने। भगवान शिव ने वीरभद्र के अवतार को समर्पित यह मंदिर विजयनगर साम्राज्य के सबसे भव्य मंदिरों में से एक है। दोस्तों साउथ में जो है विजयनगर साम्राज्य से क्वेश्चन आते हैं आपके हिस्ट्री के में कि विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना थी वो दो भाइयों ने की थी, हरिहर और बुक्का ने की थी। ठीक है, यहाँ लेपाक्षी मंदिर का निर्माण भी दो भाई ही कर रहे हैं, वीराना और विरूपन्ना। ठीक है, मंदिर के भित्ति चित्र न केवल संस्कृतियों को, स्थानीय समझ को, बल्कि वैश्विक स्तर पर भी प्रस्तुत करते हैं। आधुनिक समय की साड़ियों, दरबारियों में महिलाओं के भित्ति चित्र लंबे सफेद वस्त्र और फारसी पोशाक से प्रेरित टोपी पहने हुए हैं। मंदिर में सत्तर फीट की सबसे बड़ी नंदी की मूर्ति है, जिसे ग्रेनाइट के एक ब्लॉक से उतारा गया। सत्तर फीट की नंदी है दोस्तों, और नंदी का मुंह जिधर होता है वही मंदिर होता है, समझ लो ये बात जान जाओ, वही शिवलिंग है। सत्तर फीट की ये जो है नंदी है और ये मंदिर अपने आप में। तो ये तीनों लिस्ट, ये यूनेस्को का लेटर है जिसमें ये तीनों के लिस्ट के बारे में जानकारी दी गई है, ठीक है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि दूसरा क्या है दिया। दूसरा है दोस्तों 6000 संरचनाओं का एक समूह महाराष्ट्र के कोंकण क्षेत्र में, जिसमें किस कैसी कैसी आकृतियां बनाई गई हैं, एक से एक चीजों की आकृतियां बनाई गई हैं दोस्तों। बासठ जो है भू आकृतियां जो है इसमें शामिल हैं, ठीक है। उनमें से एक दो बाघों द्वारा हमला किए जा रहे एक आदमी का जीवन का भी जो है एक चित्र। देखिए जैसे यहाँ पे एक आकृति आपको दिख रही होगी, ये आकृति जो है हाथी की है। ऐसी बहुत सारी आकृतियां आपको दिखेंगी। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कहीं पैर है, कहीं जो है ये इंसान का है, ठीक है। अब बहुत सारी आकृतियां हैं जो आपको ऐसे आप इस पे चल रहे हो तो आपको समझ में नहीं आएगी कि आप आकृति पे चल रहे हो। जब ऊपर से ऊंचाई से जाके देखोगे तब दिखेगा कि ये एक आकृति है। तो ये बहुत पुरानी है दोस्तों, ये सब धरोहरें पूरी दुनिया में इसे संरक्षित किया जाता है। इसके बाद दोस्तों मेघालय में एक लिविंग रूट ब्रिज है जो रबड़ के पेड़ से बनाया जाता है। रबड़ के पेड़ से दोस्तों इस ब्रिज को बनाया जाता है। आप सोचिए कि आदिवासी लोग जो है मिट्टी के या सीमेंट के ब्रिज का नहीं, प्राचीन काल में जब नदी पार करने के लिए उन्हें ब्रिज बनाना होता था तो नदी के इधर एक जो है वो पेड़ लगाते थे रबड़ का और इधर एक पेड़ लगाते थे रबड़ का, और फिर इससे जो जड़ निकलती थी उसको बांध बांध के ये पुल बनाते थे। ये देख सकते हैं जाने का पुल ये है जिससे कि औरतें जा रही हैं, आने का पुल इधर है। जो है दो फ्लोर का ब्रिज बना हुआ है इसी पेड़ की तनों से। इस पेड़ की तनों से, शाखाओं से और जड़ से दोस्तों ये जो है ब्रिज बनाए गए हैं। और ऐसे केवल एक ब्रिज नहीं है, सत्तर गांव में बहुत सारे ब्रिज हैं दोस्तों। ये जो खासी जनजाति है मेघालय की, ये उसके द्वारा जो है बनाया गया है दोस्तों। आधुनिक निर्माण सामग्री की अनुपलब्धता ने मेघालय की खासी जनजाति को पुलों और अलग थलग पड़े गांवों को पार करने के लिए रचनात्मक तरीके खोजने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने एक मजबूत नींव बनाने के लिए हर तरफ पेड़ के तने लगाए और अंतराल भारतीय रबड़ के पेड़ की जड़ों को फैलने से जो है जोड़ा। तो दोस्तों अब इसमें हिंदी में ट्रांसलेट करने में जो है थोड़ा इधर उधर की भी चीजें हैं, लेकिन देखिए ये कितना प्यारा है। इंग्लिश में देखेंगे तो और ज्यादा यहाँ पे समझ में आएगा।
तो सत्तर गांव में दोस्तों सौ से ज्यादा ऐसे ब्रिज हैं, सौ से ज्यादा ब्रिज है। जो oldest living root bridge Meghalaya में है, रांगथी लियांग ब्रिज, जो कि 50 मीटर की लंबाई का सबसे पुराना वही है, ठीक है। क्योंकि ये तो मेघालय के अलावा और राज्यों में भी है, क्योंकि भाई जनजाति जहां जहां है वहां वहां है, लेकिन मेघालय में सबसे पुराने ब्रिजेस हैं। तो नागालैंड वागालैंड में भी मिलेगा तुमको। खैर दोस्तों बात करते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने नए आंकड़े दिए हैं और बैंकों ने जो आंकड़े दिए हैं उसमें उन्होंने धोखाधड़ी की रिपोर्टिंग की है कि इस बार कितना फ्रॉड हुआ है, कितना फ्रॉड हुआ है दोस्तों बैंकों के साथ। तो देखा जाए तो चौंतीस हजार करोड़ रुपए का इस बार का फ्रॉड हुआ है, आरबीआई ने आंकड़े दिए हैं। दोस्तों सबसे ज्यादा फ्रॉड किसके साथ हुआ है, तो यहां पे बैंक ऑफ इंडिया के साथ तेरह फ्रॉड हुए हैं, जिसमें 3,925 करोड़ का जो है कि फ्रॉड हुआ है बैंक ऑफ इंडिया के साथ। लेकिन अगर नंबर ऑफ फ्रॉड की जगह अमाउंट की बात की जाए तो पीएनबी के साथ सबसे ज्यादा फ्रॉड हुआ है, 4,820 करोड़ रुपए का फ्रॉड हुआ है। 4,820 करोड़ रुपए का फ्रॉड पीएनबी के साथ, पंजाब नेशनल बैंक के साथ हुआ है, ठीक है, समझ गए। चलिए दोस्तों, नब के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? National accreditation board for hospital and health care providers, नब का। दोस्तों आपको ये प्रत्यायन का मतलब मैंने बताया था, जो मान्यता देने वाली एजेंसीज होती हैं उन्हें एक्रेडिट एक्रेडिटेशन एजेंसी कहते हैं, मान्यता देने वाली। तो दोस्तों आपको बताना है अभी इसका दिवस हम लोग ने मनाया, इसका डे अभी हम लोग ने इसी हफ्ते में मनाया है। बताइए किस दिन होता है एक्रेडिटेशन डे? तो दोस्तों नभ के नए अध्यक्ष जो हैं वो हैं महेश वर्मा। कौन है भैया? महेश वर्मा इसके नभ के नए हेड बनाए गए हैं, ठीक है। दोस्तों भारतीय परिचालन बजट बढ़ाने के लिए बिम्स्टेक को एक मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान कौन करेगा? किस देश ने बिम्स्टेक के अध्यक्ष राष्ट्र के रूप में पदभार संभाला है? दोस्तों बिम्स्टेक का मतलब होता है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical economic cooperation, जिसका हेडक्वार्टर है ढाका में। दोस्तों बे ऑफ बंगाल है तो बांग्लादेश में ही होगा। तो दोस्तों सार्क का हेडक्वार्टर है काठमांडू में।
दोस्तों 2019 में जब मोदी जी शपथ लिए थे तो सब बिम्स्टेक वाले आए थे, और 2014 में जब मोदी जी शपथ लिए थे तो सारे सार्क वाले आए थे। तो सार्क में पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी आता है, तो इसलिए नवाज शरीफ भी आए थे, उधर से अशरफ गनी भी आए थे। लेकिन बिम्स्टेक में जो है केवल बे ऑफ बंगाल से जुड़े हुए लोग देश हैं, इसलिए इसमें वो लोग नहीं आए थे। ठीक है, तो दोस्तों बिम्स्टेक की जो अध्यक्षता इस बार की है वो श्रीलंका ने की। इस बार बिम्स्टेक की जो मीटिंग की जो अध्यक्षता है वो श्रीलंका ने की है, लेकिन जो अगली मीटिंग होगी बिम्स्टेक की वो थाईलैंड में होगी। थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक और बहत वहां की करेंसी है। दोस्तों श्रीलंका की हालत इतनी खराब है कि अभी तक 500 मिलियन, 500 मिलियन, 400 मिलियन करके 3 बिलियन हमसे ले चुका है। 3 बिलियन दोस्तों हमसे ले चुका है पैसा, और हमने जितनी भी मदद कर सकते थे हमने की है। श्रीलंका में अभी प्रधानमंत्री के घर इतना हमला हुआ कि प्रधानमंत्री को पद छोड़ना पड़ा। रानिल विक्रमसिंघे महिंद्रा राजपक्षे की जगह रानिल विक्रमसिंघे वहां के प्रधानमंत्री बन गए। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों मार्च 2022 में यूपीआई ने वॉल्यूम के मामले में 500 करोड़ का आंकड़ा पार किया। यूपीआई को कब लॉन्च किया गया था? दोस्तों यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, अभी इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में आया था, 2016 में आया। और दोस्तों 500 करोड़ का आंकड़ा ये लगातार दो महीने से पार कर रहा है और 10 लाख करोड़ के लगभग में ये पहुंच रहा है वैल्यू के मामले में। 500 करोड़ और 10 लाख करोड़ दोस्तों ये याद रखना है। 500 करोड़, ये देखिए 540 ये पहुंचा कब? मार्च में, और अप्रैल में पहुंचा है ये करीब पांच सौ अट्ठावन करोड़। पांच सौ अट्ठावन करोड़ ये जो है अप्रैल में पहुंचा है। तो लगातार नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। नौ लाख साठ हजार करोड़ ये मार्च में किया है, और दोस्तों अप्रैल में इसने जो किया है अभी यूपीआई ने रिकॉर्ड बनाया है वो नौ लाख तिरासी हजार करोड़ का करीब बनाया है। नौ लाख तिरासी हजार करोड़ का रिकॉर्ड बनाया गया। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार। तो ये यूपीआई की सफलता है कि आज रियल टाइम पेमेंट में हम दुनिया में नंबर वन पे हैं। तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस दोस्तों 2016 में आया था, एनपीसीआई लेके आई थी। NPCI National Payment Corporation of India Payment and Settlement System Act 2007 के तहत, इसीलिए इसकी जितनी भी सर्विसेज हैं सब Payment and Settlement Act System Act 2007 के तहत आती हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है?
क्लियर है? तो चाहे एईपीएस हो, आईएमपीएस हो या रुपए हो या जितनी भी चीजें, ये सब। अच्छा, इनकी लिमिट भी याद रखिए। भीम की जो मैक्सिमम ट्रांजैक्शन लिमिट है वो एक लाख रुपए है, ठीक है। ई रूपी की जो मैक्सिमम ट्रांजैक्शन लिमिट है वो एक लाख रुपए पर prepaid voucher. Aadhaar enabled payment system की जो मैक्सिमम अमाउंट है वो दस हजार रुपए है। एसएमएस और interactive voice record system, Hindi में एक दबाएं, इंग्लिश के लिए दो दबाएं के थ्रू अगर पेमेंट ट्रांसफर करते पांच हजार रुपए है। अगर आप रिकरिंग पेमेंट करते हैं दोस्तों यूपीआई के माध्यम से या कार्ड के माध्यम से या पीपीआई के माध्यम से तो पंद्रह हजार रुपए है लिमिट, रिकरिंग पेमेंट जो आपका कट जाएगा हर महीने। अगर दोस्तों आप यूपीआई लाइट के थ्रू पेमेंट करते हैं, यूपीआई लाइट के थ्रू अगर पेमेंट करते हैं तो दो सौ रुपए आप मैक्सिमम कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑफलाइन पेमेंट है। ऑफलाइन पेमेंट में आप दो सौ रुपए कर सकते हैं। मैक्सिमम यूपीआई लाइट के वैलेट में कितना रख सकते हैं, दो हजार रुपए रख सकते हैं। यूपीआई वन टू थ्री पे से एक बार में आप जो है मिस्ड कॉल के थ्रू, चाहे एसएमएस के थ्रू, चाहे टोल फ्री के थ्रू आप पांच हजार रुपए ही ट्रांसफर कर सकते हैं। मैक्सिमम आप एक लाख रुपए कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा यूपीआई की बात करें तो यूपीआई के थ्रू आप दो लाख रुपए मैक्सिमम ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन आईपीओ के लिए अगर यूपीआई का यूज कर रहे हैं तो आप पांच लाख रुपए तक का कर सकते हैं। आईएमपीएस के थ्रू अगर आप फंड ट्रांसफर कर सकते हैं करते हैं तो आप पांच लाख रुपए तक का फंड ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है? अब ये भीम का दो लाख रुपए कहां से आ गया भाई? एक लाख रुपए हमने तुमको पढ़ाया था, दो लाख रुपए कहां से आ गया? एनईएफटी की अगर बात करें तो दोस्तों मिनिमम की भी कोई लिमिट नहीं है, मैक्सिमम की भी कोई लिमिट नहीं है अकाउंट टू अकाउंट। लेकिन अगर कैश के थ्रू अकाउंट ट्रांसफर कर रहे हैं तो पचास हजार रुपये मैक्सिमम है, चाहे इंडिया टू इंडिया करिए चाहे इंडिया टू नेपाल करिए। अगर दोस्तों account to account India to Nepal कर रहे हैं फंड ट्रांसफर तो दो लाख रुपए आप मैक्सिमम कर सकते हैं। समझ गए? आरटीजीएस मिनिमम दो लाख है, आरटीजीएस दो लाख से कम का नहीं हो सकता, मैक्सिमम चाहे जितना का करा लो। लेकिन आरटीजीएस में जो है शायद पचास लाख है या पचास करोड़ है, जिसके बाद लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर लगने लगता है, जो बीस डिजिट का कोड है लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। अब तो वो लोन्स पर भी लगने लगा है कि पच्चीस करोड़ से ऊपर का लोन है तो आपको लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर अपना बताना पड़ेगा। इंडिविजुअल पे ये लागू नहीं होता, ये कंपनियों पे लागू होता है, एंटिटी पे लागू होता है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए? चलिए, तो दोस्तों पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम एक्ट 2007 के अंतर्गत ये सब आते हैं। आरबीआई ने अभी इसका एक नया डिपार्टमेंट ही बना दिया है, department of payment and settlement system. तो एनपीसीआई की जितनी सर्विसेज हैं वो सब इसी के अंतर्गत आती है। एनपीसीआई की दो सब्सिडियरी हैं, एक अप्रैल 2020 में आया, एक अप्रैल 2021 में आया। अप्रैल 2020 में आया NIPL, NPCI international payment limited, जिसके हेड है रितेश चौहान। और दोस्तों दूसरे हैं आपके रितेश चौहान हैं या रितेश शुक्ला हैं, कोई रितेश तो हैं। उसके बाद है दूसरे जो हैं दोस्तों आ, क्या कहते हैं, NBBL, national Bharat bill payment limited, वो अप्रैल 2021 में आई है और उसकी हेड बनी है नुपुर चतुर्वेदी, है ना। और नुपुर नाम की जो लड़कियां होती बहुत हिम्मती होती हैं, समझ रहे हैं। तो दोस्तों वो डरती नहीं किसी से, छप्पन देश की पुलिस उनके पीछे पड़ी रहे फिर भी वो छप्पन देश को जो है सीना तान के बोलती हैं कि जो लिखा है वही बोले हैं, जो नहीं लिखा है वो नहीं बोले हैं, जो लिखा है वही बोले हैं, जो लिखा है तो गलत लिखा है तो पहले ये बताओ कि गलत लिखा है। दोस्तों who has taken over the director general of the geological survey of India, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो दोस्तों जो है एस राजू जी ने geological survey of India, geological survey of India में दोस्तों धृति बनर्जी बनी थी, तो वो सौ साल के इतिहास में पहली बार कोई महिला बनी थी। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। तो दोस्तों एस राजू को यहां पे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेड बना लिया गया। दोस्तों जियोलॉजिकल पार्क भारत का कहां पे खुला है? भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहां पे ओपन हुआ है? भारत का जो है जियोलॉजिकल पार्क दोस्तों कहां पे? B S Raju vice chief of army staff है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। एस राजू अलग है, बी एस राजू अलग है, वेरी गुड, बहुत अच्छा, शानदार। तो दोस्तों जियोलॉजिकल पार्क बताना है, ये जूलॉजिकल पार्क मत समझ लेना, जूलॉजिकल पार्क चिड़ियाघर को कहते हैं, ये जियोलॉजिकल है दोस्तों। भारत भूषण जी कह रहे वाह सर मेरे पूरे परिवार का दिल जीत लिए। क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया, दिल तो नुपुर ने जीता है। दोस्तों किस राज्य ने मेघालय के साथ दोनों राज्यों के बीच आठ सौ चौरासी दशमलव नौ किलोमीटर की सीमा के साथ बारह में से छह स्थानों पर लंबे सीमा विवाद को हल करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Which state has signed a pact with Meghalaya to resolve the protracted border dispute in six out of the twelve places along the eight hundred eighty-four point nine kilometer border between the two states?
दोस्तों करीब कई दशक से ये जो समस्या चल रही थी, आपस में बड़े विवाद होते थे और इसको जो है समाप्त कर लिया गया है। असम और मेघालय के बीच में दोस्तों ये ऐतिहासिक समझौता जो है भारत के जो है गृह मंत्री और कोऑपरेशन मिनिस्टर अमित शाह जी ने कराया है। उधर हेमंत बिस्वा शर्मा जी हैं, इधर सी संगमा जी हैं, है ना। तो हेमंत बिस्वा शर्मा जी तो बैडमिंटन फेडरेशन के भी हेड है, बैडमिंटन फेडरेशन के भी हेड है। बात समझ में आ गए? चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये लोग में बहुत डिस्प्यूट था, बहुत सारे लोग भी मारे गए थे, बहुत सारा चीजें भी हुआ था। जबलपुर में लम्हेटा गांव में जो है भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क बना है, शिवानी ने बताया है। वेरी गुड। जहां डायनासोर का जीवाश्म मिला था, जो टेंटेटिव लिस्ट में भी है, 48 टेंटेटिव लिस्ट जो थे, जब 42 में से 6 48 हुआ था, अब तो 49 हो गए दोस्तों, उसमें भी है वो मार्बल के पहाड़, भेड़ा घाट, लम्हेड़ा घाट, जबलपुर में मार्बल के पहाड़ के बीच में नर्मदा नदी, वहां पे भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क बनाया गया, जियोलॉजिकल पार्क, ठीक है। तो दोस्तों असम की बात करें तो असम की कैपिटल है दिसपुर और मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा, गवर्नर हैं जगदीश मुखी। पर्यटन संजीवनी योजना, स्वयं योजना, स्वामी विवेकानंद असम यूथ एम्पावरमेंट योजना, धनवंतरी स्कीम, अपना अपन घर स्कीम, अरुंधति योजना, अभिनंदन योजना, उत्तरन योजना, अरुणोदय योजना, प्रणाम योजना, ये सब इनकी है। प्रणाम का फुल फॉर्म भी है parent responsibility and norms for accountability and monitoring. Pranam में मतलब क्या होता है कि अगर राज्य सरकार का एम्प्लॉई है और अपने पेरेंट्स को पैसा नहीं दे रहा तो उसकी सैलरी का 10% काट के उसके अकाउंट में डाल दिया जाएगा। अगर याद रखो यहां पे कि अगर उस परिवार में कोई दिव्यांग भाई या बहन है जो डिपेंडेंट है उस व्यक्ति पे, तो 15% सैलरी का काट लिया जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। इसके बाद दोस्तों यहां पे अगर देखा जाए तो एक यहां पे कौन सी योजना है, धनवंतरी है शायद, जिसमें कि लड़कियों की विदाई पे 1 तोला सोना देती है सरकार, 1 तोला सोना देती है असम की सरकार। दोस्तों भाषा गौरव अवार्ड यहां पे दिया गया। यहां पे दोस्तों असम वैभव अवार्ड रतन टाटा को दिया गया, असम गौरव अवार्ड लवलीना बोरगोहेन को दिया गया। लवलीना बोरगोहेन आपकी आईसीसी पोटेंशियल की ब्रांड एम्बेसडर हैं। International boxing association Switzerland Lausanne में, जिसको कुछ लोग लुसाने भी पढ़ते हैं, वहां पर दोस्तों वो कमेटी की हेड बन गई हैं।
चेयर कर रही हैं वो। लवलीना बोरगोहेन असम की पहली महिला है जो मेडल जीत के आई। वेल्टर वेट कैटेगरी चौवन से उनसठ का किलोग्राम वर्ग में टोक्यो ओलंपिक में पहले ही ओलंपिक में अपने डेब्यू ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीत के आई हैं। समग्र शिक्षा अभियान की भी ब्रांड एम्बेसडर बनी है। असम सौरभ अवार्ड मिला, एएसपी बनी और भी बहुत सारे जो है लवलीना बोरगोहेन के हिस्से में ख्याति गई है। रतन टाटा ने यहाँ सात कैंसर हॉस्पिटल खोले, जिसकी वजह से उनको असम वैभव अवार्ड दिया गया। शिशु सेवा योजना में जो अनाथ हुए बच्चे हैं कोरोना के समय में पैंतीस सौ रुपए पर मंथ वहां दिया जा रहा है। प्रोजेक्ट निरामय योजना, प्रोजेक्ट आरोहण योजना। दोस्तों वहां पे आसाम में जो है ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, जिसकी वजह से वहां पे एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए फेरी सर्विसेज का यूज किया जाता है, जल मार्ग का यूज किया जाता है। यहां तक कि इतनी चौड़ी नदी है कि इसके बीच में एक आइलैंड है जिसे डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया है, माजुली आइलैंड, जहां से सांसद हैं आपके सर्वानंद सोनोवाल, जो कि पहले खेल मंत्री हुआ करते थे, फिर असम के मुख्यमंत्री बने। उसके बाद दोस्तों वो इस समय वाटरवे मिनिस्टर बन गए, पोर्ट शिपिंग वाटरवे मिनिस्टर और आयुष मंत्री भी हैं। सोचो उनको वाटर का इतना एक्सपीरियंस है कि वाटरवे मिनिस्टर ही बना दिया, क्योंकि भैया उनको माजुली से निकलना है तो शिप से ही जाना होगा, जहाज से ही जाना होगा, फेरी सर्विस का यूज करना होगा। तो night navigation mobile app ferry services के लिए वहां पे भारत का पहला ये भी लॉन्च किया गया। वहां पे भाई साहब एक ब्रिज भी बनता है ना तो वो भारत का सबसे लंबा हो जाता है। क्यों? क्योंकि उस नदी को पार करने के लिए जो ब्रिज बनेगा वो भारत का सबसे लंबा ब्रिज बनेगा। ब्रह्मपुत्र नदी है भाई साहब। ब्रह्म भाई सारी नदियों का नाम लड़की के नाम पे है, मतलब कि उसको हम लोग गंगा माँ, यमुना माँ और जो है कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, हम मतलब उसका जो एक लेडीज नाम है। लेकिन ब्रह्मपुत्र एक जेंट्स नाम है। ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्री नहीं है भैया, ब्रह्मपुत्रा है, वो ब्रह्मा जी का पुत्र है भाई साहब। तो वो इतना विशाल है कि वहां पे ढोला सादिया ब्रिज बन जाता है, जो सादिया गांव भूपेन हजारिका जी का है, भारत रत्न मिला भी आखिरी में उन्हीं को। वहां से अरुणाचल प्रदेश को जोड़ रहा है, सबसे लंबा ब्रिज जिसको अटल टनल भी नाम दिया गया, रोड ब्रिज था, जिसको भूपेन हजारिका सेतु नाम दिया गया। अटल सेतु एक सबसे लंबा रेलवे ब्रिज बना है जो डिब्रूगढ़ से लेके उधर पासीघाट तक बना अरुणाचल प्रदेश। और इसी डिब्रूगढ़ से पासीघाट तक अभी जो है डॉर्नियर विमान की भी सेवा शुरू की गई है कि पार करने के लिए। वो सोचो कि विमान चलेगा 19 सीटर वाला उस नदी को पार कराने के लिए। तो ऐसी ऐसी सेवाएं भी जो है वहां पे चल रही हैं। सोचिए जीवन कितना दुर्लभ होगा। ये आसाम है।
ये आसाम है दोस्तों जहां पे पहला भारत का जो है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क भी शुरू किया गया था। यहाँ पे कांजी नेमू को, तेजपुर लीची को, जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग भी मिला है। इंडिया का पहला 99.99% pure green hydrogen pilot plant Jorhat Assam में लगा है, जो भारत का पहला सिग्निफिकेंट स्टेप है ग्रीन हाइड्रोजन इकोनॉमी के लिए। ठीक है, यहाँ के गवर्नर हैं जगदीश मुखी दोस्तों आसाम के, और यही जो है आपका नागालैंड के भी जो है गवर्नर का कार्यभार संभाल लें, क्योंकि आर एन रवि को नागा लोग पसंद नहीं कर रहे थे, तो इसलिए उनको जो है चेन्नई भेज दिया गया। उनको कहाँ भेज दिया गया? चेन्नई भेज दिया गया। ठीक है, बात समझ में आ गया। अरे thank you so much Bharat Bhushan ji, thank you. आप लोग तो सीनियर लोग हैं भाई, आप लोग खुद ही एक सर्विस मैन है, आप लोग खुद ही जो है कि देश की सेवा कर रहे हैं, तो आप लोग के मुंह से ये सब सुन के तो गर्व हो जाता है। खैर बात की जाए दोस्तों, यहाँ पे आसाम की बात तो हो गई, जितनी भी बातें हो सकती थी। आसाम की बात एक और कर लेते हैं, नेशनल पार्क की बात। नेशनल पार्क में दोस्तों यहाँ पे पांच नेशनल पार्क थे, आज सात नेशनल पार्क हो गए दोस्तों। काजीरंगा नेशनल पार्क, जहां पे अभी गैंडों की संख्या वन ऑन राइनो के लिए फेमस सबसे ज्यादा, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया था 2613। दोस्तों काजीरंगा सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला पहला नेशनल पार्क है। काजीरंगा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी है दोस्तों यूनेस्को की। काजीरंगा के अलावा दोस्तों मानस भी है, मानस भूटान तक फैला हुआ है। नामेरी है, ओरांग नेशनल पार्क है जिसका नाम राजीव गांधी जी के नाम से था, लेकिन हेमंत बिस्वा शर्मा ने हटवा दिया कि राजीव गांधी जी के नाम से नहीं रहेगा। उसके बाद दोस्तों जो है एक तो डिब्रूगढ़ साइखोवा वाला है ही, डिब्रूगढ़ साइखोवा वाला। इसी डिब्रूगढ़ से दोस्तों कन्याकुमारी तक भारत की सबसे लंबी ट्रेन जाती है, क्योंकि उसके बाद तो ब्रह्मपुत्र है, उधर जा नहीं सकते, लेकिन अब ब्रिज बन गया है, अब जा सकते हैं अरुणाचल प्रदेश, यानी अब ईस्टर्न पॉइंट से साउदर्न पॉइंट तक ट्रेन चल सकती है। अभी तक तो आसाम से ही चल रही थी, अब चाहे तो वो पूरा अरुणाचल से आ सकती है। विवेक एक्सप्रेस भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन यहीं से चलती है। तो दोस्तों अब जो है दो नए नेशनल पार्क कौन से आए हैं, एक तो दोस्तों रायमोना नेशनल पार्क आया है और एक देहिंग पटकाई नेशनल पार्क आया है। देहिंग पटकाई सबसे लेटेस्ट नेशनल पार्क है, सबसे लेटेस्ट नेशनल पार्क है दोस्तों यहाँ पे। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
चलो तो हो गया यहाँ पे, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। किस राज्य सरकार ने राज्य भर की ग्राम पंचायतों में अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए जागरूकता कार्यक्रम विनय समरस्य योजना की घोषणा की है? Which state government has announced Vinay Samarasya Yojana and awareness program meant to eradicate untouchability in gram panchayats across the state? तो दोस्तों छुआछूत की जो है ये जो कुप्रथा है इसको खत्म करने के लिए विनय समरस्य योजना कर्नाटक की सरकार लेकर के आई है। कर्नाटक की सरकार लेकर आई। दोस्तों कर्नाटक की सरकार एक एयरपोर्ट क्वालिटी का रेलवे स्टेशन बनाई है बेंगलोर में, उसका नाम क्या है? आज ही मैंने सुबह पढ़ाया है आपको, है ना। तो दोस्तों कर्नाटक की सरकार जो है बीजेपी की सरकार है, जिसमें बसवराज बोम्मई मुख्यमंत्री हैं और बेंगलोर दोस्तों इसकी कैपिटल है। बेंगलोर को साइंस कैपिटल ऑफ इंडिया कहा जाता है। यहाँ इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस भी है दोस्तों, जो एशिया रैंकिंग में भी बेस्ट चुना गया है और वर्ल्ड रैंकिंग में भी बेस्ट चुना गया है। थावरचंद गहलोत यहाँ के राज्यपाल हैं दोस्तों, जो इसके पहले संसदीय कार्य मंत्री हुआ करते थे भारत के। एनिमल वेलफेयर वॉर रूम, अवलोकन सॉफ्टवेयर, दिशांक ऐप, ये सब यहीं के ऐप हैं दोस्त, यहीं की योजनाएं हैं। सिद्धालिंगा स्वामी जी की बर्थ एनिवर्सरी पर यहाँ पे इंटीग्रेशन डे मनाना शुरू किए। भारत का पहला ever digital water data bank aquarium नाम से शुरू किए। यहाँ पे बेंगलोर सिटी रेलवे स्टेशन में भी पहला एक्वेटिक टनल लगाया गया था दोस्तों। बेंगलोर में ही दोस्तों खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम हुआ है जैन यूनिवर्सिटी में, और जैन यूनिवर्सिटी ही इस बार विजेता भी घोषित हुआ है। ये दूसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स था जिसका मस्कट का नाम था वीरा, ठीक है। पहला खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम जो है वो जीती थी दोस्तों पंजाब यूनिवर्सिटी, और वो हुआ था उड़ीसा के भुवनेश्वर में कलिंग यूनिवर्सिटी में, कि आईआईटी यूनिवर्सिटी में। दोस्तों कर्नाटक पहला राज्य है जिसने राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू किया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के कस्तूरी रंगन साहब, पीएम श्री स्कूल बनाए गए हैं उसके लिए मॉडल स्कूल के रूप में। ई रूपी को सबसे पहले लागू करने वाला कर्नाटक ही है दोस्तों। ई रूपी प्रीपेड वाउचर के थ्रू जो है पैसे देना, जिनके पास अकाउंट्स नहीं है उनको भी सरकारी योजनाओं का फायदा हो। तो दोस्तों ई रूपी में जो लिमिट है वो बढ़ा के एक लाख रुपए कर दी गई है, दस हजार रुपए से बढ़ा के एक लाख। दोस्तों भारत का पहला ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव भी इन्होंने शुरू किया काभी नाम से, कर्नाटक ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव काभी नाम से, जिसका रॉबिन उथप्पा को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। दोस्तों ट्रांसजेंडर किन्नर लोगों को एक परसेंट का आरक्षण भी गवर्नमेंट जॉब में इन्होंने दिया।
दोस्तों अभी आईआईएससी बेंगलुरु भी यहीं पर है। दोस्तों यहीं पर कर्नाटक के बेंगलुरु में इसरो का हेडक्वार्टर है। इसरो के अलावा एनएसआईएल का हेडक्वार्टर है जो इसरो की कॉमर्शियल विंग है। इसरो 15 अगस्त 1969 को आया था। एस सोमनाथन उसके हेड हैं। प्रथम हेड जो है विक्रम साराभाई थे, दूसरे डॉक्टर सतीश धवन थे। जो हमारी शिक्षा नीति बनाए के कस्तूरी रंगन साहब, वो भी इसरो के हेड रह चुके हैं। तो दोस्तों अभी जो है कर्नाटक इंडस्ट्रियल एरिया में अभी एक जो है स्पेस क्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का भी जो है शुभारंभ किया गया है कर्नाटक में। भारत का पहला डेयरी कोऑपरेटिव बैंक भी दोस्तों अभी कर्नाटक में शुरू हुआ है, नंदिनी शीरा समृद्धि सहकार बैंक। दोस्तों बी एस येदियुरप्पा जी के नाम से जो अभी मुख्यमंत्री थे पिछले साल, उनके नाम से शिवमोग्गा एयरपोर्ट का नाम बदल के रखा जा रहा है। एक नया एयरपोर्ट बेंगलोर में बनाया जा रहा है। बेंगलोर में पहले से एक एयरपोर्ट है केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट। केम्पेगौड़ा को बेंगलोर का संस्थापक माना जाता है। दोस्तों केम्पेगौड़ा साहब के नाम से ये एयरपोर्ट है जिसको अभी बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड मिला विंग्स इंडिया प्रोग्राम में। विंग्स इंडिया प्रोग्राम हैदराबाद के बेगमपेट एयरपोर्ट में हुआ था, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने उसको कराया था। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बेंगलोर की बात की जाए तो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में दोस्तों ये टॉप पर है। इसे साइंस सिटी भी कहा जाता है, इसे टेक सिटी भी कहा जाता है, इसे भारत का सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अभी रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का भी उद्घाटन हेडक्वार्टर जो है बनाया गया बेंगलोर में, और बेंगलोर में ही भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड का भी हेडक्वार्टर बनाया गया है। दोस्तों किस खिलाड़ी ने 2022 के BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार जीता है? BBC Indian sports women of the year का अवार्ड मीराबाई चानू को जो है दिया गया है। Sports women of the year कौन चुनी गई है? मीराबाई चानू। ठीक है, sports women of the year. दोस्तों वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे कब मनाया जाता है? ये दिन जो है दोस्तों 2 अप्रैल को मनाया जाता है। सेकेंड अप्रैल को ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाया जाता है। दोस्तों इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे हर साल 2 अप्रैल को यह भी मनाया जाता है, और इस बार जो है इसका जो स्पॉन्सर रहा है वो किस देश को चुना गया है? तो दोस्तों कनाडा को चुना गया है। ठीक है दोस्तों, अभी आज हम लोग कुछ पढ़ रहे थे जिसमें स्पेन चुना गया था, कुछ आज हम लोग सुबह पढ़ रहे थे।
नाटो, हाँ नाटो का समिट इस बार स्पेन की कैपिटल मैड्रिड में हो रहा है, ठीक है। इस बार का इन्वायरमेंट डे जो मनाया गया उसकी होस्ट कंट्री कौन है? स्वीडन है। Environment day only one earth उसका 5 जून को उसका थीम भी रखा गया था। दोस्तों ये जो चिल्ड्रंस बुक डे है इसकी थीम जो है वो है the stories are wings that help you soar every day. जो कहानियां होती है वो बच्चों के लिए बहुत ज्यादा उत्साहवर्धक होती हैं, प्रेरणादायक होती हैं, जो उनके लिए पंख का काम करती हैं, जो उनको उड़ने में मदद करती है। दोस्तों उस बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में भारत में अपने नेटवर्क के लिए डिजिटल केवाईसी, वीडियो केवाईसी और ई केवाईसी को लागू करने के लिए क्विड डॉट आईडी के साथ भागीदारी की है। दोस्तों अभी केवाईसी में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस को आरबीआई ने मान्यता दे दी थी कि अब आप ऑनलाइन घर बैठे बैठे अपना वीडियो केवाईसी कर सकते हैं, करा सकते हैं। तो दोस्तों यहां पे जो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने क्विक डॉट आईडी के साथ टाई अप किया है, ठीक है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के हेड हैं एम वी राव। 1911 में ये आई थी। ये भारत की पहली पूर्णतया स्वदेशी बैंक है जो स्वदेशी आंदोलन से निकली थी। मुंबई इसका हेडक्वार्टर है। और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया दोस्तों आ, चाहे कोई भी बैंक हो जो इंडिया नाम से खत्म होती है, उन सब का हेडक्वार्टर मुंबई में है, चाहे एसबीआई हो, State Bank of India, Reserve Bank of India, Union Bank of India, Central Bank of India, Bank of India, तो कोई भी बैंक हो दोस्तों उसका हेडक्वार्टर मुंबई ही होता है। दोस्तों भारत में क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने वाला पहला बैंक जो था वो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को ही माना जाता है, ठीक है। दोस्तों किस बीमा कंपनी ने हाल ही में वॉल्ट प्रोग्राम नाम से भारत का पहला उद्योग आधारित डिजिटल ग्राहक जुड़ाव और पुरस्कार कार्यक्रम शुरू किया? Which insurance company recently launched India's first industry based digital customer engagement and reward program name Vault program? तो दोस्तों वॉल्ट प्रोग्राम जो है ये HDFC Ergo General Insurance ने शुरू किया है। HDFC Ergo General Insurance ही प्रधानमंत्री जनधन योजना में, प्रधानमंत्री जनधन योजना में जो 2 लाख का इंश्योरेंस रुपए कार्ड पे मिलता है वो HDFC Ergo General Insurance का ही होता है। दोस्तों अभी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का जो इंश्योरेंस प्रीमियम है वो 330 रुपए से बढ़ा के 436 रुपए कर दिया गया और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का 12 रुपए से बढ़ा के 20 रुपए कर दिया गया।
ठीक है, और उसमें कितने सब्सक्राइबर हो गए हैं, कितना क्लेम उन्हें देना पड़ा, ये सब आज सुबह मैंने पढ़ाया है। उसको, उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए कंपनियों की जो मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट है उसको आधी किया गया है ताकि ज्यादा कंपनियाँ इस प्रोडक्ट को बेचें। तो दोस्तों इसको भी मैंने सुबह पढ़ाया है आज साढ़े पांच बजे लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे कम से कम 50 करंट अफेयर पढ़ाए हैं और 35 रिवीजन कराए हैं, यानी कि एक घंटे में 85 करंट अफेयर्स मैंने आपको पढ़ाए हैं सुबह। इतना रैपिड फायर सुबह का चलता है क्लास। दोस्तों किस कंपनी ने हाल ही में यूपीआई के लिए टैप टू पे लॉन्च करने के लिए पाइन लैब्स के साथ टाई अप किया है? तो पाइन लैब्स दोस्तों के साथ टाई अप गूगल पे ने किया है। पाइन लैब्स एक ऐसी कंपनी है दोस्तों जो कि आपको अक्सर इलेक्ट्रॉनिक दुकानों पे जब टीवी फ्रिज लेने जाओगे तो पाइन लैब्स का छोटा सा स्वैपिंग मशीन मिलेगा, उसमें आपको ईएमआई का ऑप्शन कार्ड पे मिल जाता है। पाइन लैब्स, पाइन लैब्स के साथ ही आपको ईएमआई का ऑप्शन कार्ड पे मिलता है। उसी मशीन पे वो चेक करते हैं कि इस वाले प्रोडक्ट पे ये ऑफर है कि नहीं, जीरो परसेंट ईएमआई वाला। पाइन लैब्स इतना बढ़िया काम कर रहा है कि डेढ़ सौ करोड़ रुपए दोस्तों अभी एसबीआई ने इसमें लगाया है। जेएसडब्ल्यू सीमेंट में सौ करोड़ लगाया और पाइन लैब्स में जो है लगाया है डेढ़ सौ करोड़ रुपए। तो दोस्तों अभी जो है इनका टैप टू पे वाला जो है यूपीआई में टैप टू पे, यूपीआई तो बस टैप करो, पासवर्ड डालो, पे करो। तो ये टैप टू पे वाला जो है गूगल पे के साथ पाइन लैब्स का हो गया है। ठीक है, जब भी आप ऐसे स्वैपिंग मशीन वाले काउंटर पे जाते हैं तो वो आपको बोलता है देखिए अभी आप पे वो लिंक चला गया होगा, अब आप जो है पे कर दीजिए, इतने का बिल बना और ये आप पे कर दीजिए। तो ये टैप टू पे वाला व्यवस्था है दोस्तों। पाइन लैब्स की बात करें, सीईओ है अमरीश राव, हेडक्वार्टर है नोएडा, 1998 में ये आई थी। दोस्तों वो recently won governor of the year award at the ninth central banking award. हाल ही में नौवें केंद्रीय बैंकिंग पुरस्कार में governor of the year award किसने जीता है? तो दोस्तों मारियो मार्शल चिली के हैं दोस्तों, इन्होंने जो है गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है। हमारे भी एक गवर्नर ने पूरी दुनिया के गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता था। जो सेंट्रल बैंक होते हैं पूरी दुनिया भर में, उसमें जो है एक को मिलता है वो अवार्ड। तो हमारे यहाँ रघुराम राजन जी को मिल चुका है ये अवार्ड। तो ये दोस्तों जो है चिली के सेंट्रल बैंक बैंको सेंट्रल दी चिली के गवर्नर हैं मारियो मार्सेल कुलेल, इनको जो है दोस्तों गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। ठीक है, अभी दोस्तों अमेरिका के फेडरल रिजर्व बैंक, अमेरिका का जो सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व बैंक, उसमें एक इंडियन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में जो है शामिल हुए हैं, जो आईबीएम के भी हेड हैं, उनका नाम है अरविंद कृष्णा जी। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, ठीक है, क्लियर है।
सर हमारे यहाँ पे आज शीतल षष्ठी पूजा है। हाँ, शीतल षष्ठी वाला भी मैंने कल पढ़ाया था भाई कि उड़ीसा में मनाया जाता है शीतल षष्ठी पूजा। कुछ बताओ शीतल षष्ठी पूजा के बारे में। शिवानी के लिए सर अब छुट्टी कर दीजिए। अच्छा, मैंने कहा कि तीन बजे वाला सेशन आज नहीं हुआ था तो उसकी भरपाई हम यहाँ पे कर देते हैं, क्या दिक्कत है। शीतल षष्ठी पूजा के बारे में बताओ भैया, सोनल पूछ रही है, तुम लोग बताते नहीं हो, लाइक करो फटाफट। तो दोस्तों जो है चलो तो आज का सेशन इतना ही रखते हैं। फिर मजा आ गया, बहुत सारे क्वेश्चंस आज हम लोग ने पढ़े, बहुत रैपिड फायर आज चला, ठीक है। तो छुट्टी हो गई आप लोगों की, मजे करो, संडे मनाओ, सैटरडे मनाओ, ठीक है। चीन जाओ, जापान जाओ, महाराष्ट्र जाओ, गोवा जाओ, बहुत आगे जाओ, वेरी गुड। चलो bye bye, take care, God bless you all. Patiram कह रहे मेरे क्वेरी का आंसर कभी नहीं देते, तुम्हारी टाइमिंग ही खराब है ना। जब आदमी या तो देख रहा होगा उस समय तुमको मैसेज डालना चाहिए, या तो फिर तुमको जो है मेरे जाने के बाद मैसेज डालते हो, तो तुमको तो टाइमिंग ध्यान देना चाहिए। जब पीयूष सर दिख जाए उस समय मैसेज डालो, ताकि वो जो है वो पढ़ें उस समय। तुम पता नहीं कब बीच में क्वेश्चन पूछे, उस समय हम क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं तो तुम्हारे क्वेश्चन का जवाब कैसे देंगे बताओ। अब कल हम तुम्हारा पढ़े थे, तुम अब मेरे घड़ी के साथ साथ अब मेरे बैंड के भी पीछे पड़ गए हो, क्या तुम्हारे हम जो है कि क्वेश्चन का जवाब दें बताओ। चलो ओके, बाय बाय।